नमस्कार दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे एक ऐसी आइलैंड के बारे में जो छः महीने फ्रांस के अंदर होती है और छः महीने स्पेन के अंदर। आखिर ये कैसे होता है, तो आज जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इस आइलैंड की हिस्ट्री जानने से पहले इसकी ज्योग्राफी समझ लेते हैं। तो ये आइलैंड स्पेन और फ्रांस के बॉर्डर के बीचों बीच स्थित है। 200 मीटर लंबी है और 40 मीटर चौड़ी है और इस आइलैंड पर कोई व्यक्ति नहीं रहता। यह आइलैंड स्पेन और फ्रांस के बीच में एक ऑफिशियल बॉर्डर है और ये छः महीने स्पेन में रहती है और छः महीने फ्रांस में। एक फरवरी एक फरवरी से लेकर इकतीस जुलाई तक स्पेन में और उसके बाद एक अगस्त से लेकर इकतीस जनवरी तक ये फ्रांस में रहती है। इसका कारण क्या है और ऐसा क्यों होता है, ये हम जानने की कोशिश करेंगे आगे। फ्रांस और स्पेन को अलग करती है ये रिवर जिसका नाम है बिडोसोवा रिवर, और बिडोसोवा रिवर के बीचों बीच है आपकी आइलैंड जिसके हम बारे में बात कर रहे हैं, जिसका नाम है pheasantisland. तो pheasantisland बिडोसोवा रिवर के बीचों बीच है और बिडोसोवा रिवर ही स्पेन और फ्रांस को अलग करती है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ एक सेकंड लगा के आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आगे नोटिफिकेशन टाइम से मिलते रहें। तो आज से करीब साढ़े तीन सौ साल पहले सन सोलह सौ उनसठ में कुछ ये दृश्य हुआ करता था pheasantisland का। ठीक है, ये pheasantisland है और उसके बराबर में है ये साइड में बिदासोवा रिवर, जिसमें आप ये बोर्ड देख सकते हो। तो ऐसा क्या हुआ था कि फ्रांस ने और स्पेन ने ये तय किया था कि छः महीने हम आपको, छः महीने आइलैंड हम रखेंगे और छः महीने आप रखोगे। तो ये तय हुआ था ट्रीटी ऑफ पियरनीज से। ठीक है, तो ट्रीटी ऑफ पियरनीज साइन हुई थी फ्रांस और स्पेन के बीच में, तब ये तय हुआ कि छः छः महीने हम रखेंगे। तो ये कैसे तय हुई थी, इसके बारे में अब बात करते हैं। तो सन सोलह सौ उनसठ में फ्रांस के राजा लुइस फोर्टीन और स्पेन के राजा फिलिप फोर आपस में इस आइलैंड पे मिले। ठीक है, उसके बाद जब ये आपस में मिले उसके बाद एक शाही शादी से ये समझौता हुआ जिसका नाम रखा गया treaty of Pyrenees. Louis fourteen Louis fourteen ने फिलिप फोर की बेटी से शादी करी और यहाँ पे ट्रीटी ऑफ पियरनीज साइन हुई और इसमें तय हुआ कि छः छः महीने के लिए दोनों देश आपस में ये आइलैंड रखेंगे। तो सन सोलह सौ उनसठ के बाद इस शाही शादी के बाद दोनों देशों में समझौता हो गया था और अब इस आइलैंड पर दोनों का कब्जा है। छः महीने के लिए फ्रांस का कब्जा होता है और छः महीने के लिए स्पेन का कब्जा होता है। लेकिन दोनों देशों में ये जो छः छः महीने का कब्जा रखा जाता है ये बहुत ही शांतिपूर्वक होता है। ट्रीटी ऑफ पियरनीज को बहुत रिलीजियसली फॉलो किया जाता है। कोई आपस में इन दोनों देशों में मनमुटाव नहीं है इस आइलैंड को लेकर। लेकिन हाँ, पहले बहुत लड़ाई हुआ करती थी इस आइलैंड को लेकर, बट अब ऐसा कुछ भी नहीं है। छः छः महीने दोनों ही देश अपने हिसाब से इस पर कब्जा करते हैं। उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। धन्यवाद।